दिली में बीजोपी की राष्ट्रकार का अनिक बैठक का समापानाज थोड़ी देर में प्रधान मंत्री नरीदर मोधी देंगे आने वाले चुनावों में जीत का मंत्र दर्मेंद्र प्रधार ने गिनाई मोधी सरकार के उपलब दिया कहा आर्थ्वेवस्था में यूगी को पीछे छोड़ भारत पाचवे स्थान पर राममंदिर पूरा होने की तारीख आने पर पीएम मोधी का जताया अभार दिली विधान सवा में LG परपर से CM के जिवाल कहा हमारे सर पर आकर बैट गए है LG हमारी फाइले रोकने का कर रहे है काम होश्यारपूर में राहूल गांधी की सुरक्षा में बड़ी चूक यात्रा के दौरान अचानक आकर लिपट गया एक शक्स राहूल गांधी ने सुरक्षा में चूक से किया इनकार आरेसेस पर राहूल गांधी का बड़ा बयान कहा कभी नहीं जा सकते आरेसेस मुख्याले कोई गला काट दे तब भी नहीं जाएंगे सचिन पाइलेट ने गेलोध पर फिर सवाल उठाए कहा पेपर लीग होने से मन आहद छोटे दलालों पर आक्शन ना काफी राजस्तान के भिलवाडा में बेपली कामने को लेकर सडकों पर उत्रे चात्र प्रदर्शन के दोरान हुई पुलिस और चात्रों में धक्का मुक्की चंडिगर बीजेपी का मेर की कुर्सी पर कबजा बीजेपी को मिले 15 वोट आमाधी पार्टी को 14 वोट अनुक गुपता बने चंडिगर के नए मेर जेडियू नेता नीरज कुमार ने ट्वीट कर आरजडी पर किया पलेटवार कहा बढ़ता बिहार नितीश कुमार ट्विटर की नहीं काम की सरकार दावोस में बॉल्ड एकनॉमिक फोरम में महराश्ट्र को मिला 45,900 करोड रुपे का निवेश सीम शिंदे ने MOU किये साइन 10,000 लोगों को मिलेगा रूजगार जबू कश्मीर के वडगाम में SSP दफ्तर के बारें इंकाउंटर सुरक्षबलों ने दो आतंक्यों को मार गिराया इलाके में सर्च ओपरेशन जारे दिली पुलिस को चार संदिक्द आतंकियों की तलाश उत्राखन में आतंकियों को मिले पाकिस्तान से हथ्या जांगीत पूरी में पकड़े गया आतंकियों से मिली जानकारी आर्थिक बरबादी के बीच पाकिस्तान के बदले सुर पी-म शैबाश शरीफ ने कहा भारत से तीन युद लड़का सबक लिया अब हम शांती से जीना चाहते हैं शैबाश शरीफ ने कश्मी मसले का हल निकालने को भी कहा बोले भारत और पाकिस्तान पडोसी हैं और दोनों को एक दूसरे के साथ ही रहना है पी-ओके के गिलगिट बाल्टिस्तान में विरोध प्रदर्शन लोगों ने सरकार के खिलाफ लगाए नारे महंगाई और खाने की कमी को लेकर प्रोटेस्ट